अज़ादी का अमरेट पहुत सब्सक्राइए और उस दिक इन 11 लोगों की रिहाई है असल में ये साबिक करती है कि ये देश की जनता को देश के अलपसंक्रों और देश की महिलाओं को ये संदेश दिया गया है ये असल में बलापकारियों को बलापकार की अज़ादी है और उनको जो है रिहाद कर दिया जाएगा नहाँ ये आपकार क करने में लुग colonial है झालपसंटेश खिच्च में मेरा गयकार झाल जो लगधनिन अललत yar पियू mortgage कि अजितनता सी आधों ऻले है भी कि युड़े भी ऋन्रेंड़ में में खता से नहाँँ थालती है प्सक्रीज चायकरो शरफ करो तुमाहिलाओं को सरक्षा तेना सचेजो वुबसे हना को सरकार्निकमी है कर दो अप्सक्रीज़र से एंगे किस हिए ने किसे हो से किसे है अगे बंगे मैं वारा केंड़ जायकर देसी है Hasine kid grow, in 2002, Bilkis Banu a 21s old woman who along with other people from her village was trying to escape riot-hit areas of her village and this group of people, Muslims, they were with 20-30 men who then gang啦ven the women present there and killed all but two out of this group of people and Bilkis Banu was a 21-year-old woman then who was five फ्रेज़ बेस प्रेग्साब फेसोर्ली अज़ अबटर बात वोडते नियुज थिच्वाएं अब। धिए घ्युड्स जान्याउसान टिलिए इत्रा अनल्जाए इस इत्राब ढें। जान्याउस्टे इस फेस्टेजिट अवीनग्सित लिए पत इन पनाफ तर फुछें आ इतनी शिद्दत के साथ लडने वाली बीस साल तक लगाता है। अन्याई अत्याचार के खिलाफ लड़ने वाली एक महिला को जब न्याई मिलता है जब उनके अपरादियों को सजा होती है उसके बावजूद भी उनकी सजा को माफ करके और उस दिन जिस दिन ये अमरित महोत्सव मनाने का दावा कर रहे हैं लाल किरे पे महिलाओं के लिए गड़ियाली आंसु बाहरे हैं तब उस महिला के अपरादियों को उनको ये रहा कर देते हैं और ये कहते हैं कि हमने उनकी प्रोसीजर फोलो किया है शरμनाक बात यह है कि अपरादियों के लिए तो कानूनी प्रोसीजर फोलो करके माफी दी जा रही है लेकिन जिसके साथ उसे दाइशत में जीने के लिए मजबूर किया जा रहा है. यही हमारे देश का नया है, यही मोदी से हमारी मांग है, कि हमारी महिला है, मतलब इतनी सुलक्षित है इस देश में, कि उनके साथ पूरा कुछ का सबूत होते हो भी, सबकुछ होते हुए उन फिर दोशियों को छोड़ दिया जाता है. लीगली, इसमें केंदर सरकार का उतना ही रोल है, क्योंकि 435 CRPC के पहत, यह मामला पूरा का पूरा, CBI ने जो कि Central Investigating Agency है, इसमें इंवेस्टिगेट किया था, और CBI का जो केस इंवेस्टिगेट किया हुआ होता है, उसके यमिशन जब होती है, तो केंदर सरकार का भी उसमे रोल होता है, बिना उनकी अम्मति के, यह नहीं किया जा सकता है, तो केंदर सरकार और गुजराप सरकार, दोनों ने मिलकर के भारत की जनता, भारत की याई के लिए लगती हुई जनता, और विश्चेश कर भारत की ओरतों को, और उसमें भी हम कहना चाहते है, मुस्लिम ओर तो आपके हत्यारों को आपके बलाबकारियों को जो है क्योंकि चुनाव आ रहे हैं इसलिए लोगों को संतूष्क करने के लिए रहाभी कर दिया जाए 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 This is not just a matter of some fringe elements you know pushing for this release or whatever when elected members are involved in recommending the release it really makes us wonder that what is the state of the so-called independence that we are celebrating in the 75th year I mean crimes against women are on a steady rise everywhere and it's becoming more and more difficult to approach the courts, to approach the legal systems and the police for any sort of justice and you know this sort of case this sort of early release what has happened in Bilkislano case it goes on to discourage other victims other survivors from reaching out to the police from filing their cases from ever approaching the courts for justice you know yeah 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 yeah